Once again welcome back to my YouTube channel easy civil with Salman. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि हमारा जो ओवरहेड Water टैंक होता है उसके सर्कुलर Raft का जो column के सेंटर होता है वो कैसे हम लोग फाइंड आउट करते हैं, कॉलम्स का layout कैसे करते हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो अगर अभी आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले ये हमारा सर्कुलर Raft के लिए पीसीसी हम लोगों ने किया है। ठीक है, ये सर्कुलर पीसीसी होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, अगर ये पीसीसी भी नहीं जानते हैं आप तो पीसीसी का मतलब ये होता है कि हमारा जो जिस पे सरिया बिछेगा, ये हमारा पीसीसी है। ठीक है, सरिया बिछेगा तो ये पीसीसी कराया जाता है। ये हमारा ड्राइंग में क्या दिया गया था, सेंटर से डेढ़ मीटर, सेंटर से डेढ़ मीटर का रेडियस लिया और उसको गोल गोल घुमा दिया। उतना बीच का पोर्शन हॉलो रहता है, वहाँ पे पीसीसी नहीं होता है। ठीक है, हम पीसीसी कर सकते हैं लेकिन वो वेस्ट ऑफ मटेरियल होता है, इसलिए हम लोग वहाँ पे पीसीसी नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए हमारा ये सेंटर हम लोग इसका क्या करेंगे कि अभी हम लोग इसके कॉलम्स की marking करेंगे। जैसे कि हम आप देख सकते हैं ये कॉलम्स का सेंटर यहाँ पे कुछ मार्क किया गया है प्लस का एरो करके। ठीक है, तो इसकी marking कैसे करते हैं हम लोग, सबसे पहले देखते हैं कि हमारा जो ड्राइंग होता है उसमें सेंटर से इनर बीम, ये जो बीम हमारी है Raft की, ये बीम है, ठीक, तो इसका ये इनर फेस हो गया, ये सेंटर हो गया और ये आउटर फेस हो गया। ठीक है, ये तीन लाइनें यहाँ पे हमेशा बनती हैं, एक सेंटर, एक इनर और एक आउटर। तो वहाँ से अगर जो हमारा इनर फेस दिया गया है ड्राइंग में, ठीक है, तो भी आपको सेंटर लाइन मार्क करनी है। अगर जो आउटर फेस दिया गया है तब भी आपको सेंटर लाइन ही मार्क करनी है हमेशा। तो सेंटर लाइन कैसे मार्क करेंगे, वहाँ से डिस्टेंस हम लोग देखेंगे यहाँ तक कितनी है ड्राइंग में। इनर फेस तक ड्राइंग दी गई होगी ये, क्योंकि ये इनर Raft है, यहाँ से ये इनर Raft का पोर्शन है, तो आपको बेसिकली ये डिस्टेंस नहीं दी गई होगी और ये डिस्टेंस दी गई होगी। तो आपको क्या करना है, बेसिकली वहाँ से सेंटर से फीता पकड़ना है और सपोज आपकी ये सेंटर लाइन आपकी आ रही है तीन मीटर, एक्चुअली में ये भी तीन मीटर है, तो सेंटर से हम लोग क्या करेंगे, तीन मीटर पे एक पकड़ेंगे चूना, एक चौक पकड़ेंगे, वहाँ से हम लोग क्या करेंगे, एक तीन मीटर का पूरा सर्कल बना देंगे, बना देंगे सर्कल। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सर्कल बनाने के बाद हम लोग कॉलम्स की फाइंड आउट करेंगे। तो इसमें चार column है, सर्कुलर Raft में चार column दिए गए हैं। एवरी जो हमारा column है, ये जो हमारा column है, ठीक है, तो इस column से हमारा अगला column जो है वो ऐसे स्ट्रेट, ये हमारे डिस्टेंस है बयालीस सौ अस्सी एम एम, चार मीटर दो सौ अस्सी एम एम, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, फीता रखेंगे, चार सौ अस्सी पे एक आर्क बनाएंगे, ऐसे ऐसे आर्क बनाएंगे, ठीक है। चार सौ अस्सी, बयालीस सौ अस्सी पे एक आर्क बनाया, फिर वहाँ से रखा, ऐसे आर्क इस पे बनाया, वहाँ पे रखा और एक आर्क ऐसे बनाया। फिर लास्ट में हम लोग इसको क्रॉस चेक करने के लिए यहाँ से भी यहाँ बयालीस सौ अस्सी चेक करेंगे, अगर जो वो इक्वल आ रहा है तो हमारे कॉलम्स की marking हो गई। ये चीज़ देखने के लिए कई कई डिफरेंट ड्राइंग जो होती हैं वो डिफरेंट होती हैं ड्राइंग। उसमें क्या होता है कि आपका जो ये डिस्टेंस होता है वो नहीं दिया होता है, ये डिस्टेंस आपसे मेंशन नहीं होगा। यहाँ पे कुछ ऐसे स्ट्रेट लाइन बना देगा, उधर से भी एक स्ट्रेट लाइन बना देगा और इस इन दोनों के बीच में वो डिस्टेंस दे देगा। जैसे कि इसमें था कि यहाँ पे हमारा क्या था कि वो दो column और ये दो column, इनको क्रॉस करते हुए सेंटर से एक लाइन आएगी, वहाँ से बयालीस सौ अस्सी डिस्टेंस इनके बीच की होगी इस लाइन के, ठीक। तो हम लोग वहाँ से चेक करते हैं और प्लस ये हमारा दिया गया हो गया होगा कि यहाँ सेंटर से एक column वो, एक column ये, और बीच में जो एंगल बनेगा, दो लाइन बनेगी, एक उस सेंटर के column के सेंटर में और एक इस column के सेंटर में, ठीक है। इसके बीच का एंगल अगर जो सिक्सटी डिग्री दिया गया है तो वो आपका समबाहु त्रिभुज होता है, जिसमें कि आल जो हमारी भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं, ये भी बराबर होगी, ये भी बराबर होगी, वो भी बराबर होगी, ठीक है। तो ऐसे भी हम लोग निकाल सकते हैं, बहुत आसान होता है column की marking करना, लेकिन अगर आप कॉलम्स की सही से marking नहीं कर पाते हैं तो फिर दिक्कत हो जाती है, सेंटर आउट हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, बस यही होता है marking में, कोई ज़्यादा विशेष ये सुनी आएगा आपको। अगर ये कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.